हेलो स्टूडेंट्स, ये आज का ये वीडियो narration का पार्ट थ्री है और इससे पहले मैंने दो वीडियो narration से अपलोड कर दिए हैं और इसके पहले वाला मैं जो है दो रूल बता दिए थे कैसे डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं। पहला रूल था कि चेंजेस ऑफ प्रोनाउन, दूसरा रूल था चेंजेस ऑफ टेंसेस। तो आज हम लोग क्या करेंगे, changes of, changes of expressions of time और प्लेस। इसका मीनिंग क्या है कि directspeech में जब भी कोई ऐसा Sentence आता है जिसमें आ, क्या बोलते हैं टाइम से रिलेटेड कुछ वर्ड्स होते हैं या टाइम से रिलेटेड कुछ एडजेक्टिव या कॉम्प्लीमेंट होता है, तो उसको हम लोग इनडायरेक्ट में ले, ले जाकर कैसे चेंज करेंगे, ठीक है। तो जैसे कि एक एग्जांपल अगर हम आप लोगों को दें कि he said I want to write now, okay, क्या हो जाएगा इसका change, he said that he wanted to write them, okay, write then, T H E N, okay. यहाँ पे नाउ का क्या चेंज हो जाता है, then में। और वा-, वांट का कैसे वांटेड हो गया तो हम इससे पहले वाले वीडियो में बता दिया, अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया, आप लोग उसके देख सकते हैं, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। ओके, तो नाउ का then हो गया यहाँ पे। तो ये क्या है, नाउ क्या इंडिकेट करा है यहाँ पे, एक एक्सप्रेशन ऑफ टाइम है, ठीक है, ये टाइम का एक्सप्रेशन है जिसको हम लोग इनडायरेक्ट में then के रूप में चेंज कर दिया। तो कुछ रूल्स है जो काफ़ी हद तक हेल्पफुल होता है जब भी हम लोग डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में करते हैं। तो पहला है नाउ अगर रहे डायरेक्ट में तो उसका क्या चेंज हो जाता है, then हो जाता है। दिस अगर रहे तो उसका दैट में चेंज हो जाएगा। ओके, एगो रहता है तो उसका बिफोर में चेंज, एगो मतलब क्या होता है, बहुत साल पहले ये होता है, तो बिफोर मतलब बहुत साल पहले, इसका एगो का बिफोर हो गया। जस्ट का क्या हो जाता है चेंज, then. कम का क्या हो जाता है, गो। डज शो, here का देयर। यहाँ पे जो हियर है ना, ये एक्सप्रेशन ऑफ प्लेस को इंडिकेट कर रहा है। ओके, यहाँ पे एक, आ, आ गया है वर्ड here का देयर। अब आ जाते हैं आगे, दीज का चेंज हो जाएगा दोज में। टू नाइट का चेंज हो जाता है, टू नाइट रहता है ना आज रात, तो that night, उस रात को। Narration में ये कुछ रूल्स हैं जो फॉलो करने पड़ते हैं जिससे कि हम लोग का Sentence इजीली बन जाते हैं और narration करने में इजी भी होता है साथ ही साथ। नेक्स्ट डे का क्या हो जाएगा, the following day. To day का क्या हो जाएगा, दैट डे। टुमारो का क्या हो जाता है, द नेक्स्ट डे।
यस्टरडे का क्या चेंज हो जाएगा? Yesterday the previous day. Okay, ये कुछ चेंजेस है जो हम लोग को माइंड में हमेशा रखना है जब भी हम लोग डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज कर रहे होते हैं तो, और ये जो है बहुत हद तक सही भी होता है। चलिए, और आज के इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ एग्जांपल्स हम लोग देख लेते हैं। पहले तो हम लोग एग्जांपल वन देख लिए, अब एग्जांपल टू देख लेते हैं। He said this is very good. Okay, तो इसका क्या चेंज हो जाएगा? He said that, this का क्या चेंज होता था? दैट, अभी अभी बताया है, दैट हो जाएगा वाज वेरी गुड। तो यहाँ पे हम लोग सोचेंगे कि एक ठो दैट तो हमेशा लगता ही है narration में, क्योंकि कॉमा हट रहा है, कॉमा हट रहा है तो दैट लगता है, और साथ ही साथ जो है दिस का भी दैट में चेंज होता है। तो इसका मतलब ये नहीं कि बहुत सारे स्टूडेंट होता है जो एक ही ठो दैट लिख के हट जाता है, यहाँ पे दो ठो दैट का यूज़ होगा, एक ठो इस दिस को दैट में चेंज करने वक्त और एक ठो कॉमा को हटाकर दैट का यूज़ जो करते हैं वो वाला। ओके, तो ये तो रहा यहाँ पे। अब एग्जाम्पल थ्री देख लेते हैं। He said I am here. Okay, ये रहा हम लोग का Sentence. इसको कैसे चेंज करेंगे? He said that he was there. ये हम पहले ही बता दिए हैं, ये जो है एक्सप्रेशन ऑफ प्लेस है। ओके, तो इसका there, here का क्या हो जाता है चेंजेस, देयर हो जाता है। अब एग्जाम्पल फोर देख लेते हैं। He said to them this is the house where I ate yesterday. ये हो गया। यहाँ पे कौन-कौन क्या जो है एक्सप्रेशन ऑफ प्लेस या फिर टाइम है, वो है दिस और साथ ही साथ यस्टरडे। तो इन दोनों को हम लोग को चेंज करना होगा जब भी हम लोग डायरेक्ट में ढुक रहे हो तो। तो ही टोल्ड, सेड टू का टोल्ड हो जाता है them that that was the house where he had ate the previous, previous day.
ओके, ये हो गया चेंज हम लोग का यहाँ पे। अच्छा, यहाँ पे हैड एट, यहाँ पे क्या था, डायरेक्ट एट था, और यहाँ पे क्या हो गया चेंज में, हैड एट। तो पास्ट का जो है एक घर आगे बढ़ गया, क्या हो गया, पास्ट परफेक्ट में चेंज हो गया। ये सब क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, ये सब मैंने इससे पहले वाले वीडियो में बता दिया है। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो वहाँ पर जाके देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अच्छा, नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है, I always say, हम हमेशा क्या कहते हैं, I like these birds. Okay, this is a sentence. तो यहाँ पे क्या चेंज हो जाएगा, इसका चेंज होगा, समझ में ही आ रहा है क्या होगा, I always say that I like those birds. यहाँ पे क्या हो गया, दिस का दोज हो गया। यहाँ पे लाइक है तो यहाँ पे लाइक he रह गया। ये क्यों चेंज हुआ, कैसे चेंज हुआ, ये हम इससे पहले बता दें, लेकिन फिर यहाँ पे थोड़ा सा बता दे रहे हैं। यहाँ पे ये जो है रिपोर्टिंग वर्ब वो प्रेजेंट में है, तो यहाँ पे Sentence में नो चेंज रहेगा। Sentence का जो रिपोर्टिंग स्पीच का जो वर्ब है उसमें नो चेंज रहेगा। अगर रिपोर्टिंग वर्ब का जो रह, रहता है वो पास्ट में रहता है, तब रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब जो है पास्ट में होता है, प्रेजेंट में तो नो चेंज। लास्ट एग्जाम्पल है, example 6, he said I can not go with you till next month. Next month तक मैं तुम्हारे साथ नहीं जा सकता। इसका चेंज क्या हो जाएगा, he said that, सबसे पहले तो कैन नॉट का could not हो जाएगा, he could not go with him till following month. Okay, ये हो गया चेंज। नेक्स्ट मंथ का क्या हो गया, फॉलोइंग मंथ। नंबर 4 हम लोग का टॉपिक क्या है, चेंजेस ऑफ स्टेटमेंट्स। मतलब अगर indirect speech में कुछ ऐसा Sentence रहे जो कि स्टेटमेंट में है तो उन सबको हम लोग कैसे चेंज करेंगे। तो रूल नंबर 1 है, क्या है कि रिपोर्टिंग वर्ब के बाद जब कॉमा रहता है तो उसके लिए हम लोग that use करते हैं ना, ये तो पता ही है, बता ही दिया है बहुत बार कि रिपोर्टिंग वर्ब के बाद अगर कॉमा रहता है तो क्या करेंगे, उसको रिमूव करके हम लोग दैट का यूज़ करते हैं। ओके, ये होगा रूल नंबर 1। इसका एग्जाम्पल भी देख लीजिए आप लोग एक ठो। He said to Riya I will go home, this is a sentence. Okay, तो क्या करना है, कॉमा हटा के दैट लगाना है, तो लगा देते हैं। सेट टू का टोल्ड हो जाता है, बहुत बार बता दिए हैं। He told to Riya that he would go home. Okay, अगर यहाँ पे सिर्फ सेड रहता तो सिर्फ सेड ही उतर जाता, लेकिन चूंकि यहाँ पे, अ, सिंस यहाँ पे सेड टू है तो यहाँ पे टोल्ड हो जाएगा। ओके, अब, अ, रूल नंबर टू देख लेते हैं थोड़ा सा। रूल नंबर टू क्या है हम लोग का, जब भी रिपोर्टेड स्पीच के भीतर कोई Noun या प्रोनाउन रहता है ना, तो उसको रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट बना दिया जाता है। रिपोर्टेड स्पीच में कोई भी Noun या प्रोनाउन हो, Noun और प्रोनाउन बता देते हैं, एग्जाम्पल दिया जाएगा ना तो आइडियाज क्लियर हो जाता है। अच्छा हो तो क्या होगा, रिपोर्टिंग वर्ब में उसको जो है रिपोर्टिंग वर्ब का क्या बना दिया जाता है, ऑब्जेक्ट। ओके, जैसे कि एग्जाम्पल देख लेते हैं एक ठो, I said Sudha you are late. मैंने कहा कि सुधा तुम लेट हो। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, रिपोर्टिंग स्पीच के भीतर जो Noun या प्रोनाउन है, जैसे कि सुधा एंड you, ये दोनों Noun और प्रोनाउन है, तब उसे जो है रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट बना लेना, यानी कि इसका चेंज जो है कुछ ऐसे होगा, I told to Sudha that she was late. अब यहाँ पे एक क्वेश्चन अराइज, अराइज होता है, दैट होगा ना यहाँ पे। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन अराइज होता है कि आप तो बोले थे कि जब भी सेड रहेगा तो सिर्फ सेड ही उधर जाएगा, बल्कि टोल्ड नहीं होगा, सेड टू के जगह पे टोल्ड होगा। तो यहाँ पे ज-, सुधा और यू दोनों का दोनों Noun है, ठीक है, ये प्रोनाउन की कैटेगरी में आता है, ये जो है Noun का प्रोनाउन, तो दोनों को सब्जेक्ट के हिसाब से ही ना रखेंगे, लेकिन एक ठोक हमको ऑब्जेक्ट में चेंज करना होगा, दोनों को लेकर चलेंगे तो काम नहीं चलेगा। तो इसको ऑब्जेक्ट के रूप में ले ले, सुधा को ले लेते हैं ऑब्जेक्ट के रूप में। तो I told to Sudha, to लग गया यहाँ पे, सुधा को मैंने बोला इसलिए यहाँ पे टोल्ड लग गया है। ओके, सुधा को बोला गया तो इसलिए टोल्ड, सेड टू का टोल्ड हो गया। दैट यू का क्या चेंज होगा, सी वाज लेट। तो यहाँ पे जो Noun वाला पार्ट रहता है, दोनों तो सब्जेक्ट है ही, लेकिन जो Noun वाला पार्ट रहता है यानी कि सुधा, जो एक तो नाम है लिखा हुआ किसी का भी पार्टिकुलर नेम है ये सुधा, तो उसको हम लोग टू के कैटेगरी में ले लेते हैं और फिर told to Sudha that she was. अगर हम यू यहाँ पे रखते हैं तो कोई मतलब का नहीं रह जाएगा, क्योंकि सुधा को ही बोला जा रहा है ये बात। तो आई टोल्ड टू सुधा, मैंने सुधा को कहा कि तुम लेट हो। अब आते हैं रूल नंबर थ्री की ओर। रूल नंबर थ्री क्या बोल रहा है, अगर रि-, रिपोर्टेड स्पीच में ओके, रिपोर्टेड स्पीच में क्या रहता है, कौन कौन सा word, well, very well, you see, etcetera, बहुत सारे ऐसे ऐसे वर्ड हैं। तो ये सब जो है निरर्थक होता है, यानी कि मीनिंगलेस होता है। इन सभी वर्ड्स को जो है छोड़ दिया जाता है, उसको जो है indirect speech बदलते समय हम लोग वापस से नहीं घसीटेंगे, उसको नहीं लेकर आएँगे। जैसे कि एक एग्जाम्पल है, I said well Raju I will help you. Okay, this is a sentence. क्या चेंज हो जाएगा इसका, आई टोल्ड टू राजू, यहाँ पे भी सेम है, सेम केस है, एक ठो नाम दिया हुआ है और एक ठो उसी नाम को जो है प्रोनाउन में, अ, चेंज करके उसी को दे, डाल दिया गया। तो क्या करेंगे, नाम वाला जो नाउन वाला है उसको रखेंगे और इसी हिसाब से यहाँ पे जो है टोल्ड टू लग जाएगा, क्योंकि शेड टू लगाया जाता है तो उसका टोल्ड टू हो जाता है। Told to Raju that I would help him. Okay, I would help him, I को ले लिए, वुड हेल्प हिम। यहाँ पे क्या था, वेल लगा हुआ था, राइट, यहाँ पे एक वर्ड था ना वेल, तो क्या किया, ये तो मीनिंगलेस वर्ड है, ऐसे ही बस नहीं, हाँ नॉर्मल बातचीत जब हम लोग करते हैं कन्वर्सेशन तो well, very well, you see, ये सब जो हम लोग लगा देते हैं। तो क्या करेंगे, वेल को रिमूव कर देंगे, डायरेक्टली जो है यहाँ से Sentence को चेंज करने के लिए स्टार्ट कर देंगे और हम लोग का फाइनल Sentence क्या हो जाएगा, I told to Raju that I would help him. इस Sentence में जो राजू है वो क्या था, अ, रिपोर्टिंग स्पीच में एज अ, अ, क्या बोलते हैं, सब्जेक्ट था, तो इसको क्या किया हम लोग, ऑब्जेक्ट में चेंज कर दिए। इस Noun को हम लोग ऑब्जेक्ट में चेंज किए, किसका, रिपोर्टेड वर्ब का। जैसे कि यहाँ पे इस नियम में हम बताए थे कि रिपोर्टेड स्पीच, अ, में जो Noun या प्रोनाउन रहेगा वो क्या, रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट बन जाएगा। तो ये रहा रिपोर्टिंग वर्ब, सॉरी ये रहा रिपोर्टिंग वर्ब, ये इसका सब्जेक्ट है, क्या है ये, सब्जेक्ट है, और जो सुधा को लिए थे ये इसका क्या बन गया था, ऑब्जेक्ट। टेंस के अनुसार तो ऐसा ही होता है ना, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट। तो ऑब्जेक्ट तो यहाँ पे कुछ था नहीं, तो हम लोग सुधा को ऑब्जेक्ट बना लिए। रिपोर्टिंग वर्ब का ये सुधा जो है रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट के रूप में काम कर रहा है। मोस्टली जो इनडायरेक्ट, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं अगला रूल में, मोस्टली जो indirect speech रहता है ना उसमें स्टेटमेंट की बनावट यानी कि स्ट्रक्चर कैसा होता है वो अभी हम लोग देखेंगे। स्टेटमेंट, स्टेटमेंट की बनावट ये अभी हम लोग देखते हैं। तो पहला है कुछ वर्ड ऑर्डर जैसा, मान लीजिए वर्ड ऑर्डर मतलब इसको जो है फॉलो करना सही रहता है, तो हम लोग का, अ, जो Sentence है वो एकदम करेक्टली वैसे बन जाता है। सब्जेक्ट प्लस वर्ब, सब्जेक्ट कौन रहता है, जैसे कि मान लीजिए आई, वर्ब कौन है, जैसे कि मान लीजिए टोल्ड या सेड, ठीक है, तो हम यहाँ पर ब्रैकेट में कर दे रहे हैं से, ये हो गया। क्या रहता है साथ में, प्लस रहता है डैट, प्लस रहता है Noun क्लॉज रहता है। अब टू नंबर क्या है, सब्जेक्ट प्लस वर्ब। ओके, यहाँ पे क्या वर्ब जो है टेल या टोल्ड जो भी, प्लस क्या रहता है ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट के अनुसार हम बता दिए यहाँ पे कौन है ऑब्जेक्ट, राजू के रूप में ऑब्जेक्ट को यूज किया जा रहा है। सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्ट हो गया, plus that plus Noun clause रहता है एक ठो, ठीक है। एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल वन, जैसे कि अभी तक तो हम लोग यही सब देखते आए हैं ना, she said that she would buy a book. ज़्यादातर directspeech में जो है हमको ऐसा ही स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। सी सब्जेक्ट हो गया, सेड हो गया वर्ब, दैट हो गया, ये, अ, Noun क्लॉज हो गया, ये पूरा यहाँ से यहाँ तक जो है Noun क्लॉज हो गया। ओके, पहला रूल फॉलो किया। एग्जाम्पल टू देख लेते हैं। He says that he is happy, ये भी पहला रूल पे ही, अ, बेस्ड है। एग्जाम्पल थ्री देख लेते हैं। She told me that she would help me, ये हो गया। एग्जाम्पल फोर, ये किस पे बेस्ड है, ये दूसरा वाले रूल पे है। क्या, शी वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट, तो क्या हो गया, tell plus object, verb plus object हो गया, दैट उसके बाद Noun क्लॉज हो गया। एग्जाम्पल फोर क्या है, he told her that he was unknown. Okay, ये भी जो है रूल नंबर टू ही फॉलो कर रहा है। क्या, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट, उसके बाद दैट, उसके बाद Noun क्लॉज। ओके, तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। होप आप लोगों को, अ, narration का आज का जो रूल्स था उसका कंटेंट अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा है तो videos को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और, अ, डेली नए अपडेट्स पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.